सीधे रुक करते हैं शिमला का आपको बता दे शिमला जो है वो ये जो और अब देखना होगा कि कितरी देर में अब हलिकॉप्टर पहुंच रहे क्यूंकि शेडियूल यहां पर लगातार है टाइमिंग जिस प्रकास से दी जा रही है अलग अलग टाइमिंग विधायकों को दी जाए रही है अब हलिकॉप्टर की लैंड होने की तो वो शेडियूल के हिसाब से सारी चीज़े वेवस्थित की गई है तो कुछ देर में हलिकॉप्टर पहुंच रहा है यह हलिकॉप्टर जो भी पहुंचा है यह दूसरा हलिकॉप्टर जैस्पीन है कुछ क्षणों म में राजनेतिक हलचल लगातार जारी है लगातार तेज है और अब उसी को देखकर अभी कुछ देर पहले जिस प्रकार धर्माणी ने कहा कैबिनेट मंतरी जो हाल ही में बने हैं बिलकुल तो ये तस्वीरों में देख रहे हैं आप इस वक्त हैली पेट पर मौझूद है हमारे सयोगी और अभी एक हैलीकॉप्टर लैंड किया है और कुछी देर में जो विधायक हैं छे विधायक उनके लावा तीन इंडिपेंडेंट हैं उनको लेकर कुछी देर में सबाके वो सस्पेंड कर सकते हैं और चुकी विध जारी हुआ है तो ऐसे में सदस्ता भी रद की जा सकती है तो कुछी देर में जो बागी विधायक हैं वो पहुँचेंगे शिमला हिमाचल प्रदेश की राजदानी एक हेलीकॉप्टर पहुचा है और कुछी देर में उमी हैं हर्ष महाजन उन जीत हासिल कि अभिशेक मनु सिंग्वी कॉंग्रेस के जो नेता हैं उनको शिकस्त मिली है उसके बाद जबरदस्थल चले आज सुबा सुबा साथ बजे के करीब गवनर से मिलने को एक लेंडिंग का शेडियूल यहां पर जारी है और कुछ देर में उ जर दोडाएं तो आज यह उमीद लगा रही है लगाई जा रही है कि जैसे ही ग्यारा बजे विधान साबा का सतर शुरू होगा उससे पहले तमाम विधायक 68 के 68 विधायक आज हो सकता है अगर जो विधायक बीमार चल रहे हैं वोटिंग के लिए कल भी उनको चौपर के मा पहुंच पाते हैं इसके आलावा कितनी देर में अब भाजबा के विधायक यहां पर पहुंचते हैं क्योंकि एक और शुडूल अभी एक और फ्लाइट का यहां पर रहने वाला है उसके बाद उमीद लगाई जा रही है कि जो नेक्स्ट शुडूल है वो भाजबा विधा जिनमें जे 6 कॉंग्रेस के हैं और 3 उसमें इंडिपेंडन्ट हैं और इन्होंने बकायदा भी राजीब बिंदल जो बीजबी के बड़े नेता हैं उनसे पंचकुला में मुलाकात की और वहां से सीधे रवाना हुए हैं हली पैड और अब कुछी दिर में शिमला हली पैड कॉंग्रेस हार गई कॉंग्रेस सरकार के पास अपने कुल 40 विदायक थे तीन निर्दले विदायक भी उन्हें सपोर्ट कर रहे थे लेकिन राजे सबा के चुनाव में बीजेपी ने कॉंग्रेस को पटकनी दे दी और अब बीजेपी ये दावा कर रही है कि सुख्धू सर सरकार गिर भी सकती है इसके अलावा बीजेपी भी अविश्वास प्रस्ताव लाने की तैयारी में है इसके लिए बाकाइदा अभी जैराम ठक्र जो नेता प्रतिपक्ष है उन्होंने ये बात भी कही कि अल्पमत में है सरकार और यही नहीं सुख्धू खुद अपने ही घ कि हमाचल कॉंग्रिस में बड़ी तूट की आशंका है कॉंग्रिस के 5 MLA और 2 मंतरी BJP के संपर्ख में हैं कॉंग्रिस के 6 भागी विदायक पहले से ही BJP के साथ दल बादल खानून से बचने के लिए 13 विदायकों की जरूरत है तो अब ऐसे में अगर देखा जाए तो क्या जो 20 नमबर बताया जा रहा है कॉंग्रिस के विदायकों का तो ऐसे में तो आदा हो जाएगा यानि 40 अभी कॉंग्रिस के विदायक हैं और अगर उन में से 20 तूट जाते हैं तो फिर ये सब जो है अगर हम आपको बता दे होना है तो ऐसे में दल बादल कानून जो होता है एंटी डिफेक्शन रॉ उसके लिए 13 विदायकों की जरूरत पड़ती है तो क्या वो पॉसिबल हो पाएगा चॉपर की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं अब हो सकता है इसी में वो विदायक हो जो बागी विदायक है जो पचकुला से पहुंचें ये शिमलाज और सीध विदान सबा जाएंगे क्योंकि आज बजट सत्र का कल आखरी दिन है और आज बजट सत्र होना है तो ऐसे में देखना होगा कि क्या करवट बदलती है हिमाचल की राजनीती तो पर ते जरीए जड़ाव है ओ लेके जाये जाये का इनना विदायका नू ये विदायका नू है छे कॉंग्रिस के विदायक हैं तीन इंडिपेंडेंट है वो शिमला पहुंचेंगा और सीधे विदान सबा के लिए रवाना होंगे बहुत जादा फासला है नहीं लगबग 20 मिनट का रास्ता है एहली पैट से विदान सबा तक का 11 बज़े टाइम है बजट सत्र की शु पीच कॉंग्रिस आला कमान जो है उसने भी अपने दो अब्जरवर जो हैं वो बना लिये हैं हमारे साथ राहूल माजन वरिष्ट पत्रकार है कर दयरे साथ तक है